हाँ तो बच्चों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। ये कहानी है आपके क्लास आठवीं क्लास के वसंत किताब की और इसका चैप्टर का नंबर है सेवनटीन, सत्रहवां नंबर। कहानी का टाइटल है बाज और साँप। इस कहानी के लेखक हैं निर्मल वर्मा। तो कहानी क्यों सुनाने जा रहा हूँ? आ, मैं अक्सर ना जब भी Hindi पढ़ाता हूँ, Hindi लिटरेचर या इंग्लिश लिटरेचर, तो मैं कहानी पढ़ाने की बात करता हूँ, क्योंकि इसमें क्या होती हैं, इसमें कहानियाँ होती हैं या कविताएँ होती हैं। और अगर हम बच्चों को Hindi के चैप्टर्स, अंग्रेजी के चैप्टर्स, स्टोरी को सही तरीके से डिस्कस कर पाए, इस तरीके से कहानी को सुना पाए जिसमें बच्चे को दिलचस्पी हो, बच्चे को सुनना अच्छा लगता हो, ऐसे ही सुनना अच्छा लगता हो जैसे सचमुच में उसे कोई कहानी सुनाई जा रही हो, तो बच्चे चैप्टर का कंटेंट अच्छी तरीके से समझेंगे, उसके सवालों का जवाब देना भी उनके लिए आसान होगा, उनकी पढ़ाई में दिलचस्पी बढ़ेगी। इसके साथ साथ ही इसके साथ साथ ही उनका लैंग्वेज अच्छा होता जाएगा, उनकी अंग्रेजी अच्छी होती जाएगी, उनकी Hindi अच्छी होती जाएगी। तो ठीक है, हम लोग इस कहानी पर आते हैं, बाज और साँप। समुद्र के किनारे ऊंचे पर्वत की अंधेरी गुफा में एक साँप रहता था। समुद्र की तूफानी लहरें धूप में चमकती, झिलमिलाती और दिन भर पर्वत की चट्टानों से टकराती रहती थीं। पर्वत की अंधेरी घाटियों में एक नदी भी बहती थी। अपने रास्ते पर बिखरे पत्थरों को तोड़ती, शोर मचाती हुई यह नदी बड़े जोर से समुद्र की ओर लपकती जाती थी। जिस जगह पर नदी और समुद्र का मिलाप होता था, वहाँ लहरें दूध के झाग सी सफ़ेद दिखाई देती थीं। ऐसा सचमुच होता है कि जहाँ पर नदी और समुद्र का मिलाप होता है वहाँ पर झाग सा दिखाई देता है। आ, वो बहुत ही सुंदर जगह होती है, नेचुरली सच में बड़ी अच्छी सी जगह होती है। कभी आपको मौका मिले, आप ढूंढ घूमने जाओ तो ऐसी जगह को देखना चाहिए। तो अपनी गुफा में बैठा हुआ साँप सब कुछ देखा करता। क्या क्या देखता था वो? वो देखता था लहरों का गर्जन, आकाश में छिपती हुई पहाड़ियाँ, टेढ़ी मेढ़ी बल खाती हुई नदी की गुस्से से भरी आवाज़ें। वह मन ही मन खुश होता था कि इस गर्जन तर्जन के होते हुए भी वह सुखी है और सुरक्षित है, कोई उसे दुख नहीं दे सकता। सबसे अलग, सबसे दूर वह अपनी गुफा का स्वामी है, न किसी से लेना न किसी से देना। दुनिया की भाग दौड़ छीना झपटी से वह दूर है। साँप के लिए यही सबसे बड़ा सुख था। तो इस पैराग्राफ में एक सोचने की बात है कि क्या कोई आदमी या कोई जीव इस दुनिया से अलग रह करके, अकेले रह करके खुश रह सकता है क्या? अगर उसको अपने खाने पीने की, उसकी ज़रूरत की सारी चीज़ें मिलता रहे आ, मिलती रहें तो वो खुश रह सकता है क्या?
एक बात इसमें ये देखने की है, अक्सर लोग अपने लिए सुख सुविधाएं इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। उन्हें लगता है कि उनके पास में इतने पैसे हो जाएंगे, इतना बड़ा घर हो जाएगा, खाने पीने के खर्चे के लिए इतने पैसे हो जाएं कि उनकी ज़िंदगी आसानी से चले, तो वो सुखी हो लेंगे। लेकिन कई बार इन सब चीज़ों के बाद भी वो खुश नहीं होता, सुखी नहीं होता। और कई बार उन्हें इन सारी चीज़ों के साथ साथ अपने परिवार का, अपने समाज का भी सुख चाहिए होता है। सिर्फ सारी सुख सुविधाएं मिल जाने लेकिन अकेले रहने से सुख नहीं होता। आगे कंटिन्यू करते हैं। एक दिन एकाएक आकाश में उड़ता हुआ खून से लथपथ एक बाज सांप की उस गुफा में आ गिरा। उस बाज की छाती पर न जाने कितने ही जख्मों के निशान थे, पंख खून से सने थे और वह अधमरा सा जोर शोर से हाँफ रहा था। जमीन पर गिरते ही उसने एक दर्द भरी चीख मारी और पंखों को फड़फड़ाता हुआ धरती पर लौटने लगा। अब सांप को बाज से डर लगता है, क्योंकि अक्सर हम लोगों ने सुना है और देखा है कि बाज और सांप में थोड़ा सा दुश्मनी वाला रिश्ता होता है। अक्सर बाज आसमान से ही देख लेता है, बाज, चील, गिद्ध, नीचे सांप और इस तरह के कुछ और भी रेप्टाइल्स को, और उन्हें वो चोंच में पकड़ करके उठा ले जाते हैं और खा जाते हैं। तो भले ही ये बाज घायल था, खून से लथपथ था, लेकिन एक बार जब वो सांप की गुफा के सामने में आ गिरा तो सांप को डर तो लगना वाजिब है। डर से सांप अपने कोने में सुकर सिकुड़ गया। वो अपने गुफा के एक कोने में चल गया सांप, क्योंकि अभी भी उसे बाज से डर लग रहा था। किंतु दूसरे ही क्षण उसने भांप लिया कि बाज जीवन की अंतिम सांसें गिन रहा है और उससे डरना बेकार है। इसका मतलब है कि सचमुच में बाज की स्थिति बड़ी खराब थी, वो बहुत ही नाजुक अवस्था में था। तो ऐसा कुछ सोच करके सांप ने हिम्मत बांधी और रेंगता हुआ वह उस घायल पक्षी के पास में पहुंचा। उसकी तरफ कुछ देख देर तक देखता रहा, फिर मन ही मन खुश होता हुआ बोला कि क्यों भाई इतनी जल्दी मरने की तैयारी कर ली। मतलब एक तरह से थोड़ा सा उसने ताना मारते हुए कहा, और उसके मन में क्यूरियोसिटी भी थी कि भाई आखिर बाज की ऐसी स्थिति हुई कैसे। बाज ने एक लंबी आह भरी और कहा, ऐसा ही दिखता है कि आखिरी घड़ी आ पहुंची है, लेकिन मुझे कोई शिकायत नहीं है। मेरी जिंदगी भी खूब रही भाई, जी भर कर उसे भोगा है। जब तक शरीर में ताकत रही कोई सुख ऐसा नहीं बचा जिसे न भोगा हो। दूर दूर तक उड़ानें भरी हैं मैंने, आकाश की असीम ऊंचाइयों को अपनी पंखों से ना पाया हूँ। तुम्हारा बड़ा दुर्भाग्य है कि तुम जिंदगी भर आकाश में उड़ने का आनंद कभी नहीं उठा पाओगे।
तो ये बातें बाज ने कही। अब यहाँ पर एक गौर करने की बात है, बाज एक पक्षी है तो स्वाभाविक है उसके जीवन में जो सुख होगा वो सबसे बड़ा सुख है कि वो आकाश में आसानी से उड़ान भर सकता है। और सांप, सांप के पास में उड़ने को पंख नहीं है, लेकिन वो धरती पर विचरित विचरण करता है और इसमें ही उसका सुख है। दोनों की अपनी अपनी सीमा सीमाएं हैं, अपनी अपनी ताकत हैं, अपनी अपनी क्षमताएं हैं। फिर भी यहाँ पर बाज ने अपने जीवन के सारांश को उसके सामने में कहा कि भाई मैंने तो अब इस समय तक का जीवन बहुत अच्छे से जिया है और काफ़ी ऊंचाई तक उड़ने का सुख भोगा है। इस बात को सुनकर के सांप ने कहा, आकाश, आकाश को लेकर के क्या मैं चाटूंगा? आकाश में आखिर रखा क्या है? क्या मैं तुम्हारे आकाश में रेंग सकता हूँ? ना भाई, तुम्हारा आकाश तुम्हें ही मुबारक, मेरे लिए तो यह गुफा ही भली, इतनी आरामदेह और सुरक्षित जगह और कहाँ होगी। तो सांप ने ऐसा कहा। अब यहाँ पर एक और भी जरा सा सोचने की बात है कि लोगों के सुख की परिभाषा क्या होती है। कुछ लोग बस सीमित संसाधनों में, सीमित जगह पे एक अपना एक दायरा बना लेते हैं और उतने में ही खुश रहते हैं और उसी को जीना समझते हैं। जबकि कुछ लोगों के लिए ऐसा भी होता है कि उनकी सीमाएं बड़ी होती हैं, उनके मन में बड़ी बड़ी आशाएं होती हैं, वो बड़े बड़े लक्ष्य रखते हैं मन में, और अगर उसमें से कुछ भी वो हासिल कर पाए तो इस चीज़ को वो अपना सफल जीवन समझते हैं। तो इस बात को हम इन दोनों कैरेक्टर बाज और सांप के परिप्रेक्ष्य के में रख करके समझ सकते हैं। तो अब सांप मन ही मन बाज की मूर्खता पर हंस रहा था। वह सोचने लगा कि आखिर उड़ने और रेंगने के बीच में कौन सा भारी अंतर है। अंत में तो सबके भाग्य में मरना ही लिखा है, शरीर मिट्टी का है, मिट्टी में ही मिल जाएगा। अब ये थोड़ी दार्शनिक वाली बात है कि शरीर मिट्टी का है, मिट्टी में ही मिल जाएगा, तो इसका क्या मतलब कि जन्म लेने और मृत्यु के बीच में कुछ और इम्पोर्टेंट रखा ही नहीं है। अगर यही बात जीवन का सच है तो बहुत सारे लोगों का जीवन तो बस एक रस हो जाएगा, नीरस सा हो जाएगा। वो बस जिंदा रहने, खाने पीने के बारे में सोचेंगे, इसके अलावा कुछ और बेहतर सोचेंगे ही नहीं। अब अचानक बाज ने अपना झुका हुआ सिर ऊपर उठाया और उसकी दृष्टि सांप की गुफा के चारों ओर घूमने लगी। चट्टानों में पड़ी दरारों में से पानी गुफा में टपक रहा था। सीलन और अंधेरे में डूबी गुफा में एक भयानक दुर्गंध फैली हुई थी, मानो कोई चीज वर्षों से पड़ी पड़ी सड़ गई हो। बाज के मुंह से एक बड़ी जोर की करुण चीख फूट पड़ी, आह, काश मैं सिर्फ एक बार आकाश में उड़ पाता।
तो अब यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि सांप बाज की ज़िंदगी के बारे में सोच रहा है कि अरे उसने कैसी ज़िंदगी जी, और बाज सांप के बारे में सोच रहा है कि अरे ये सांप कैसी ज़िंदगी जी रहा है। बाज के अनुसार सांप कितनी गंदी जगह पर रह रहा था, हाँ, जहाँ पर कि चारों तरफ दुर्गंध फैली हुई थी, गुफा में सीलन थी, अंधेरा सा था। बाज की ऐसी करुण चीख सुनकर सांप कुछ सिटपिटा सा गया। एक क्षण के लिए उसके मन में उस आकाश के प्रति इच्छा पैदा हो गई जिसके वियोग में, जिससे बिछड़ने में बाज इतना व्याकुल होकर के छटपटा रहा था। उसने बाज से कहा कि यदि तुम्हें स्वतंत्रता इतनी प्यारी है तो इस चट्टान के किनारे से ऊपर क्यों नहीं उड़ जाने की कोशिश करते हो? हो सकता है कि तुम्हारे पैरों में अभी इतनी ताकत बाकी हो कि तुम आकाश में उड़ सको। कोशिश करने में क्या हर्ज है? तो इस बात को सुन करके बाज के मन में एक नई आशा जग उठी। उसने दूने उत्साह से अपने घायल शरीर को घसीटता हुआ चट्टान के किनारे तक खींच लाया और खुले आकाश को देख करके उसकी आंखें चमक उठी। उसने एक गहरी लंबी सांस ली और अपने पंख फैलाकर हवा में कूद पड़ा। किंतु उसके टूटे पंखों में इतनी शक्ति नहीं थी कि उसका शरीर का बोझ संभाल सके। पत्थर सा उसका शरीर लुढ़कता हुआ नदी में जा गिरा। एक लहर ने उठाकर उसके पंखों पर जमीन को जमे खून को धो दिया। उसके थके मांदे शरीर को सफेद फेन से ढक दिया। फिर अपनी गोद में समेटकर उसे अपने साथ सा, सागर की ओर ले चली। तो इस तरह से ऐसा लग रहा है कि बाज ने जो आखिरी आखिरी उड़ान की कोशिश की, इस कोशिश में वो आ, नदी के पानी में जा गिरा और शायद वो वहाँ पर मर गया, क्योंकि जो स्टेटमेंट्स कह रहे हैं उससे तो ऐसा ही लग रहा है। लहरें चट्टानों पर सिर धुनने लगी, मानो बाज की मृत्यु पर आंसू बहा रही हो। धीरे धीरे समुद्र के असीम विस्तार में बाज आंखों से ओझल हो गया। मतलब बाज का शरीर नदी और समुद्र के पानी में गिर करके उसके बाद लहरों के साथ में ही कहीं और चला गया और और अब वो दिख नहीं रहा था। चट्टान की खोखल में बैठा हुआ सांप बड़ी देर तक बाज की मृत्यु और आकाश के लिए उसके प्रेम के विषय में सोचता रहा। वह सोचता है कि आकाश की असीम शून्यता में क्या ऐसा आकर्षण छिपा है जिसके लिए बाज ने अपने प्राण गंवा दिए। वह खुद तो मर गया, लेकिन मेरे दिल का चैन अपने साथ ले गया। न जाने आकाश में क्या खजाना रखा है। एक बार तो मैं भी वहां जाकर उसके रहस्य का पता लगाऊंगा, चाहे कुछ देर के लिए ही हो, कम से कम उस आकाश का स्वाद तो चख लूंगा।
यह कहकर सांप ने अपने शरीर को सिकोड़ा और आगे रेंग कर अपने को आकाश की शून्यता में छोड़ दिया। धूप में क्षण भर के लिए सांप का शरीर जैसे बिजली की लकीर सा चमक गया, किंतु जिसने जीवन भर रेंगना सीखा था वह भला क्या उड़ पाता। नीचे छोटी छोटी चट्टानों पर धप से सांप जा गिरा। ईश्वर की कृपा से बेचारा बच तो गया, लेकिन मरने में क्या कसर बाकी रही थी। सांप हंसते हुए कहने लगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि सांप ने बाज की कुछ बातों से इंस्पायर होकर के उड़ने की कोशिश की और आकाश को देखने की कोशिश की। कोई बात नहीं, तो उसने थोड़ा सा अपने शरीर को सिकोड़ करके कूद लगाने की कोशिश की और इस कोशिश में वो गिरा। तो अब सांप हंसते हुए कह रहा है अपने आप से, सो उड़ने का यही आनंद है, भर पाया मैं तो। मतलब ये कि मैंने समझ लिया कि उड़ने का आनंद क्या है। अब सांप कहता है कि पक्षी भी कितने मूर्ख हैं, धरती के सुख से अनजान रहकर आकाश की ऊंचाइयों को नापना चाहते थे, किंतु अब मैंने जान लिया कि आकाश में कुछ नहीं रखा, केवल ढेर सी रोशनी के सिवा वहाँ कुछ भी नहीं। शरीर को संभालने के लिए कोई स्थान नहीं, कोई सहारा नहीं। फिर वे पक्षी किस बूते पर इतनी डींगे हाँकते हैं, किस लिए धरती के प्राणियों को इतना छोटा समझते हैं। अब मैं कभी धोखा नहीं खाऊंगा। मैंने आकाश देख लिया और खूब देख लिया। बाज तो बड़ी बड़ी बातें बनाता था, आकाश के गुण गाते थकता नहीं था। उसी की बातों में आकर मैं आकाश में कूदा था। ईश्वर भला करे कि मैं मरते मरते बच तो गया। अब तो मेरी यह बात और भी पक्की हो गई है कि अपनी खोखल से बड़ा सुख और कहीं नहीं है। धरती पर रेंग लेता हूँ, मेरे लिए यही बहुत कुछ है। मुझे आकाश की स्वच्छंदता से क्या लेना देना। न वहाँ छत है, न दीवारें हैं, न रेंगने के लिए जमीन है। मेरा तो सिर चकराने लगता है, दिल कांप कांप जाता है। अपने प्राणों को खतरे में डालना कहाँ की चतुराई है। सांप ऐसा सोच रहा था। फिर सांप सोचने लगा कि बाज अभागा था जिसने आकाश की आज़ादी को प्राप्त करने में अपने प्राणों की बाजी लगा दी। कुछ देर के बाद सांप के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। उसने सुना कि चट्टानों के नीचे से एक मधुर रहस्यमय गीत की आवाज़ उठ रही है। पहले उसने अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ, किंतु कुछ देर के बाद गीत के स्वर अधिक साफ सुनाई देने लगे। वह अपनी गुफा से बाहर आया और चट्टान से नीचे झांकने लगा। सूरज की सुनहरी किरणों में समुद्र का नीला जल झिलमिला रहा था। चट्टानों को भिगोती हुई समुद्र की लहरों में गीत के स्वर फूट रहे थे। लहरों का यह गीत दूर दूर तक गूंज रहा था। सांप ने सुना कि लहरें मधुर स्वर में गा रही हैं। तो अब सांप के मन में क्यूरियोसिटी हुई कि भाई ये गीत किसके लिए, यह म्यूजिक किसके लिए, आखिर ये सब के सब किसके लिए गा रहे हैं और क्या गा रहे हैं।
तो उसे पता चला कि यह गीत उन साहसी लोगों के लिए है जो अपने प्राणों को हथेली पर रखे हुए घूमते हैं। चतुर वही है जो प्राणों की बाजी लगाकर जिंदगी के हर खतरे का बहादुरी से सामना करे। ये गीत था वो। यह गाना लहरें मधुर स्वर में गा रही थीं। ओ निडर बाज, शत्रुओं से लड़ते हुए तुमने अपना कीमती रक्त बहाया है, पर वह समय दूर नहीं है जब तुम्हारे खून की एक एक बूंद जिंदगी के अंधेरे में प्रकाश फैलाएगी और साहसी बहादुर दिलों में स्वतंत्रता और प्रकाश के लिए प्रेम पैदा करेगी। तुमने अपना जीवन बलिदान कर दिया, किंतु फिर भी तुम अमर हो। जब कभी साहस और वीरता के गीत गाए जाएंगे, तुम्हारा नाम बड़े गर्व और श्रद्धा से लिया जाएगा। हमारा गीत जिंदगी के उन दीवानों के लिए है जो मरकर भी मृत्यु से नहीं डरते। तो ये आखिर की जो 10-15 पंक्तियां हैं, ये उस गीत के बारे में हैं जो गीत लहरें गा रही थी। और ये सारा का सारा गीत, ये सारी पंक्तियां जो हैं, ये बाज की प्रशंसा में गाई जा रही थी और इसे समुद्र की लहरें गा रही थी। और इस गाने का थीम बस यही है जिसमें ये बात कही जा रही है कि यह गीत उन साहसी लोगों के लिए है जो अपने प्राणों की हथेली पर रखे हुए घूमते हैं, जो जिंदगी के हर खतरे का बहादुरी से सामना करते हैं। तो इस चीज़ के साथ में ये कहानी खत्म होती है, लेकिन मैं कुछ बातें बताना चाहूँगा। इस कहानी में बाज और साँप में एक दर्शन, जीवन का एक दर्शन दिखाया गया है। लाइफ के बारे में ये बताया गया है कि आप कैसे जीना चाहते हैं। आप एक बंद दायरे में सिमटी हुई छोटी सी ज़िंदगी जीना चाहते हैं या उस दायरे से बाहर निकल कर के दुनिया को देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। इस दुनिया में बहुत कुछ है। अगर हम आ, कुछ गिने जिन चुने दायरे में जीना चाहते हैं, एक कंफर्ट लेवल में जीना चाहते हैं, तो हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे, हम चैलेंजेस एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम घर से बाहर नहीं निकलेंगे। तो यहाँ पर साँप और बाज दो अलग-अलग कैरेक्टर हैं और इन दोनों का जीवन के प्रति सोच को दर्शाता है, जीवन के दर्शन को दिखाता है। जहाँ पर एक तरफ देखते हैं कि साँप जो है वो एक बंद दायरे में जीना चाहता है, वो अपनी गुफा से बाहर नहीं निकलना चाहता, वो बस उतने में ही खुश है। और दूसरी तरफ में बाज है जो आकाश में रोज़ नई नई ऊंचाइयां हासिल करना चाहता है, दुनिया को दूर तक देखना चाहता है, प्रकृति की सुंदरता में जीना चाहता है, ज़िंदगी में नए नए चैलेंजेस एक्सेप्ट करना चाहता है।
अच्छा, तो इसमें अब कुछ प्रश्न भी हैं, जैसे मैं कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर देता हूँ, समझा देता हूँ। जैसे लेखक ने इस कहानी का शीर्षक कहानी के दो पात्रों के आधार पर रखा है। लेखक ने इस कहानी के लिए बाज और सांप को ही क्यों चुना, ये आप आपस में चर्चा कर सकते हैं, सोच सकते हैं। अब इस कहानी से एक सवाल है, घायल होने के बाद भी बाज ने यह क्यों कहा कि मुझे कोई शिकायत नहीं है? आ, इस पर विचार प्रकट कीजिए। इसमें मेरा विचार ये है कि ठीक है, लोग बस मन में सोचते रहते हैं, लेकिन एक दूसरा बंदा ये भी होता है जो सोचता है कि एक बार अगर ऐसा हम करके भी तो देख लें, तो उसके मन में फिर इस बात का मलाल नहीं होता कि हाँ उसने उस चीज़ के लिए कोशिश नहीं की। दूसरा सवाल है, बाज जिंदगी भर आकाश में ही उड़ता रहा, फिर घायल होने के बाद भी वह उड़ना क्यों चाहता था? क्योंकि उसके जीने का आ, उसके जीने की फिलॉसफी ही यही थी कि वो उड़ना चाहता था, चलता चलते रहना चाहता था, गतिमान रहना चाहता था। तीसरा सवाल है, सांप उड़ने की इच्छा को मूर्खतापूर्ण मानता था, फिर भी उसने उड़ने की कोशिश क्यों की? तो इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि सांप थोड़ी देर को, एक बार को बाज की ज़िंदगी से प्रेरित हो गया था, उसके जीवन दर्शन से थोड़ा सा प्रभावित हो गया था और उसके मन में इच्छा उठी थी कि वह भी एक बार आकाश की ऊंचाई को देख सके। बाज के लिए लहरों ने गीत क्यों गाया था? तो हम लोग इस कहानी में देख रहे हैं कि चूंकि बाज ने एक चैलेंजिंग काम किया था, वो हमेशा गतिमान रहना चाहता था, वो उड़ते रहना चाहता था। उसका जीवन दर्शन कई मामलों में सांप के जीवन के दर्शन से बेहतर है। इसीलिए समुद्र की लहरों ने जब ये पाया कि बाज ने पूरी जिंदगी उसी दर्शन दर्शन के साथ ही जिंदगी जिया है और वो उड़ते रहना चाहता था, वो समुद्र की लहरें बाज को बहादुर मान रही हैं, इसीलिए उन्होंने उसकी तारीफ में गीत गाया था। घायल बाज को देखकर सांप खुश क्यों हुआ होगा? ये तो मैंने इसलिए कहा कि आमतौर पर ऐसा सोचते हैं ना कि बाज, चील, गिद्ध ये सांप के दुश्मन होते हैं। तो एक बार को तो सांप को डर लगा था ना जब बाज ऊपर से नीचे गिरा, और जब उसे पता चला कि बाज घायल है, वो उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकता है, तो इस बात को सोच करके सांप खुश हुआ होगा। इसमें आगे है आ, कुछ और भी चीज़ें हैं, जैसे कहानी से आगे, कहानी में से वे पंक्तियां चुनकर लिखी हैं जिनसे स्वतंत्रता की प्रेरणा मिलती हो। लहरों का गीत सुनने के बाद सांप ने क्या सोचा होगा? क्या उसने फिर से उड़ने की कोशिश की होगी? अपनी कल्पना से आगे की कहानी पूरी कीजिए।
क्या पक्षियों को उड़ते समय सचमुच आनंद का अनुभव होता होगा या स्वाभाविक कार्य में आनंद का अनुभव होता ही नहीं है? विचार प्रकट कीजिए। ये जरा सा सोचने वाली बात है कि पक्षियों को उड़ने का उड़ने का बल प्राप्त है, सांप को जमीन पर चलने का बल प्राप्त है, तो क्या ये दोनों बस इतने के इतने में ही खुश होंगे? सांप कभी उड़ना नहीं चाहेगा और बाज कभी जमीन पर चलना नहीं चाहेगा। मानव ने भी हमेशा पक्षियों की तरह उड़ने की इच्छा की है। आज मनुष्य उड़ने की इच्छा किन साधनों से पूरी करता है? तो इस सवाल का जवाब तो आसान है, आप सब लोग आसानी से दे सकते हो कि मनुष्य आज के समय में अपनी उड़ने की इच्छा हवाई जहाज के जरिए, हेलीकॉप्टर के जरिए पूरी करता है। कुछ चीज़ें इसमें हैं जहां पर आपको इमेजिनेशन, अपनी कल्पना शक्ति का इस्तेमाल करना है। जैसे यदि इस कहानी के पात्र बाज और सांप न होकर कोई और होते तब कहानी कैसी होती? इसे अपनी कल्पना से जरा सा लिख करके देखिए। अब जहाँ पर हम लोग लैंग्वेज को इनरिच करने की बात कर रहे हैं तो उसके हिसाब में थोड़ा सा यहाँ पर दो सवाल है। कहानी में से अपनी पसंद के पांच मुहावरे चुनकर उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। और दूसरा पॉइंट है प्रत्यय के बारे में, और उसके नीचे है शब्दार्थ। कुछ इसमें नए शब्द आए हैं जो आ, Hindi के बड़े अच्छे शब्द हैं, जैसे कि शिखर। शिखर का मतलब है पहाड़ की चोटी। सरिता, सरिता का मतलब है बहती हुई नदी, नदी। सिटपिटाना, भय या घबराहट से सहम जाना। असीम, असीम का मतलब है अनलिमिटेड, जिसकी कोई सीमा ना हो, अनंत, अपार। खोखल, खोखली जगह, बड़ा छेद। आ, कुछ जैसे खोखल होता है ना, ये गुफाओं में होता है, मिट्टी के आसपास झाड़ियों में हो सकता है, पेड़ में हो सकता है खोखल। तो शब्दार्थ में जो शब्द आए हैं उन शब्दों का अगर हम अपने सेंटेंसेज में इस्तेमाल करें, कभी-कभार बोलचाल की भाषा में भी इस्तेमाल करेंगे, तो ये शब्द आपके अपने हो जाएंगे, आपकी वोकेबलरी स्ट्रांग होती चली जाएगी। तो ठीक है, इन सब के साथ में मैं ये चैप्टर क्लोज करता हूँ। फिर अगले दिन हम लोग अगले चैप्टर में मिलेंगे। Happy learning, bye bye.